एक लड़की थी बहुत ही खोबसूरत, बहुत ही प्यारी, जितनी वह सुन्दर थी, उतनी ही सची इमंदार, ना किसी से जूट बोला, ना फालतू की बाते करना, बस अपने काम से काम रखती थी, उसी क्लास में एक लड़का था प्रेम, वह मन ही मन उसे बहुत प्यार करता प्रेम अक्सर उसे छोटे मोटे काम कर दिया करता था, बदले में जब लड़की मुस्कुरा कर थैंक्यू कहती तो प्रेम की खुसी की सीमा नहीं रहती थी, एक बार दोनों साथ साथ घर जा रहे थे, तभी जोड़दार बारिस होने लगी, दोनों ने एक पेर के नीचे ज पाकर प्रेम अपने जज़वातों पर काबू न रख सका, उसने लड़की को परपोज कर दिया, लड़की भी मनी मन चाहती थी, इसलिए वह भी राजी हो गई और इस दोनों का प्यार परवान चटने लगा, एक बार की बात है, लड़की उसी पेर के नीचे प्रेम का इंत नहीं रहता हूँ, तुम्हें यकीन न हो तो अपने दिल से पुछ लो प्रेम की, इस प्यार भरी बातों को सुनकर अपना सारा गुसा भूल गई और दोर कर वह प्रेम से लिपट गई एक दिन दोनों, लोग उसी पेर के नीचे बैठ के बाते कर रहे थे लड़की ने, सौ साल के बराबर लगता है, तुम उससे सादिक कर लो, नहीं तो मैं मर जाओगी, प्रेम ने जट से लड़की के मुह पर अपना हाथ रख दिया और बोला, मेरी जान ऐसी बाते मत किया करो, अगर तुम्हें कुछ हो गया, तो मैं कैसे जिन्दा रहूँगा, फिर वह दीरे दीरे, काफी समय बित गया, एक दिन दोनों उसी पेर के नीचे बैठे हुए थे, उस समय प्रेम का चेहरा उत्रा हुआ था, लड़की के पूछने पर रुआसा होकर बोला, जान, मैंने अपने घरवाले को बहुत समझाया, पर वे हमारी सादी के लिए तयार नहीं है उन्होंने मेरी सादी कहीं और तय कर दी है, यह सुनकर लड़की का कलेजा फट परा, उसका मन हुआ कि वह जोड़ जोड़ से रोए, लेकिन अपने जजवातों पर काबू पाल लिया और बोली, मैंने तुमसे सच्चा प्यार किया है, मैं तुम्हें कभी नहीं भुला सकती फिलीज मुझे माफ कर देना, प्रेम धीरे से बोला, वैसे अगर तुम चाहो तो हम हमेशा अच्छे दोस्त बन कर रह सकते हैं, लड़की यह सुनकर जोड़ जोड़ से रोने लगी, प्रेम ने उससे समझाया और फिर दोनों रोते हुए अपने अपने घर चले गए, आखों के साथ लर्की कलेजे पर पत्थर रखकर मुस्कुरा रही थी,